तो दोस्तों, आज हम आपके लिए सिर्फ चार बची हुई रोटी से वो खाऊ गली वाली क्रिस्पी टिक्की चाट कैसे घर पर बनाना है, इसकी बहुत ही अनोखी रेसिपी हम लेकर आए हैं और इसमें हमने काफ़ी टिप्स एंड ट्रिक्स भी शेयर किए हैं। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने चार बासी रोटी ली है, मतलब जो बच जाती है रात में वो रोटी है। इसे मैंने सुखा दिया था धूप में, तो ये काफ़ी कड़क हो चुकी है। तो ये आपको प्रूफ मिल गया है कि ये leftover roti है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मैं फ्रेश रोटी लेती हूँ। यहाँ पर हमें इसे तोड़ लेना है और इसे आपको मिक्सर जार में डालना है। तो दोस्तों जो बासी रोटी होती है ना, वो फ्रेश रोटी से भी ज़्यादा हेल्दी होती है। जी हाँ दोस्तों, ये बात मुझे भी जब मैंने गूगल में सर्च किया ना, तब मैं भी हैरान हो गई थी। और आप भी सर्च करके देख सकते हैं इसके कितने फ़ायदे हैं। तो यहाँ पर हमने इसे पीस लिया है और बिल्कुल पाउडर होने तक पीसना है और इसे एक बोल में ट्रांसफ़र करना है। अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो मैंने लिया है ज़ीरा पाउडर, साथ ही डालेंगे chilli flakes, स्वाद अनुसार नमक हमने अभी ही डाल दिया है और इसी के साथ डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। तो दोस्तों आज की रेसिपी बहुत ज़बरदस्त है, इसे ध्यान से देखिएगा। वन टेबल स्पून हमने कॉर्नफ्लोर डाला है, ज़्यादा नहीं, बस वन टेबल स्पून ही लिया है। और अब डालेंगे पाँच उबले हुए आलू। तो आलू को आपको ग्रेट करके डालना है क्योंकि आज हम स्ट्रीट स्टाइल बहुत ही कुरकुरी आलू टिक्की बना रहे हैं। तो आज हम आलू टिक्की में बहुत ज़्यादा कॉर्नफ्लोर नहीं मिलाएंगे, उसकी जगह हम डालेंगे पीसी हुई रोटी, जो टिक्की को ज़्यादा हेल्दी भी बनाएगी, स्वादिष्ट भी बनाएगी और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी बनाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को पता है कि रोटी जब फ्राई होती है तो कितनी ज़्यादा क्रिस्पी हो जाती है। तो बस उसी लिए मैंने यहाँ पर कॉर्नफ्लोर की जगह मैंने लिया है रोटी। और यह हमारा जो टिक्की का डो है वो तैयार हो चुका है दोस्तों। चलिए अब हम इसके लिए एक बहुत अच्छी ज़बरदस्त स्टफिंग बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिए हैं छोटे-छोटे उबले हुए चने, जिसे मैंने नमक और हल्दी डालकर उबाल लिया था। आप इसकी जगह चना दाल भी ले सकते हैं। अब डालेंगे पनीर। पनीर के मैंने छोटे-छोटे पीसेस किए हैं। और अब डालेंगे हरा धनिया। साथ ही मैंने काजू और किशमिश डाली है। इसे क्रंच और थोड़ा सा स्वीटनेस आएगी तो टिक्की में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। तो ये जो टिक्की है वो रियली बहुत ज़बरदस्त बनती है और बहुत हेल्दी भी है। दोस्तों पिछले बार मैंने रोटी के गुलाब जामुन बनाकर दिखाए थे, जो आप लोगों ने बहुत पसंद किया था और भर भर के व्यूज़ भी आए थे। तो आज मैं बहुत ही अच्छे तरीके से बहुत कोशिश करके आपके लिए ये रोटी की टिक्की चाट लेकर आई हूँ, तो ये भी आप ज़रूर बनाकर देखिएगा। तो हाथों पर तेल लगा लेना है और आपको टिक्की बनाना है। तो पहले आपको इसका देखिए बिल्कुल कप जैसा शेप देना है, बीच में स्टफिंग रखना है और इसे अच्छे से पैक करना है।
अब दोस्तों यहाँ पर देखिए मैं आपको एक ट्रिक दिखाती हूँ कि परफेक्ट जो राउंड शेप की टिक्की होती है ना, उसे आप हाथों से भी कर सकते हैं। तो दोनों हाथों से आपको इसे सर्कल इस तरीके से घुमाते रहना है, जिससे ये बहुत अच्छे से राउंड शेप की टिक्की बन जाती है। और इसी तरीके से बस आपको टिक्की बना लेनी है, सारी टिक्कियाँ बना लेनी है और फिर हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने लिया है देसी घी, क्योंकि स्ट्रीट में जो देसी घी वाली टिक्की होती है ना, वो मुझे बहुत पसंद आती है। लेकिन आप ऑयल में भी इसे फ्राई कर सकते हैं, लेकिन इसे ज़्यादा क्रिस्पी करने के लिए आज हम स्ट्रीट स्ट्रीट स्टाइल वाला ही वो जो ट्रिक है ना, उसे इस्तेमाल करेंगे। तो इसे हमें आधा फ्राई करना है। जी हाँ, पूरा गोल्डन ब्राउन कलर होने तक फ्राई नहीं करेंगे, हम इसे आधा फ्राई करेंगे, मतलब हाफ फ्राई करेंगे। तो दोनों साइड से बस थोड़ा-थोड़ा हम सुनहरी होने तक फ्राई करेंगे, फिर इसे निकाल लेंगे और फिर इसके साथ एक फिर से एक नई ट्रिक इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसे एक साइड से टर्न किया तो इसमें हमने कॉर्नफ्लोर नहीं डाला था, लेकिन फिर भी ये जो टिक्की है ये कितनी अच्छी लग रही है और इसका शेप भी बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ है। आप सोच रहे होंगे कि हमने कॉर्नफ्लोर नहीं डाला है तो टिक्की बिखर जाएगी, लेकिन बिल्कुल भी ऐसा नहीं हुआ है, बल्कि रोटी से इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है और ये और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो चुकी है। तो हाफ फ्राई में भी ये कितनी क्रिस्पी है ये भी आप देख लीजिए। फिर उसके बाद ये और क्रिस्पी हो जाएगी, तो है ना बहुत ही क्रिस्पी। तो अब हमें इसे एक फ्लैट प्लेट से या छोटी कटोरी या प्लेट से प्रेस करके इसे इस तरीके से फ्लैट करना है और फिर से हम इसे फ्राई करेंगे। तो दो बार फ्राई करेंगे तो आलू का जो करारापन है वो भी बढ़ जाएगा और टिक्की बहुत क्रिस्पी बनेगी। तो चलिए इसी तरीके से सारी टिक्की आपको फ्लैट कर लेना है और जो तवे पर हमने घी डाला था ना उसे निकाल लेना है, बस थोड़ा ही घी रखना है और फिर से हम इसे क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। तो इसी ट्रिक से जो रोड साइड पे आप tikki chaat खाते हैं ऐसे बनाई जाती है, दो बार उसे फ्राई किया जाता है, इसीलिए वो बहुत क्रिस्पी बनती है। और इसमें हमने जो रोटी डाली है ना उससे तो ये बहुत ही क्रिस्पी बनेगी ही बनेगी। तो आप देख सकते हैं क्या शानदार कलर आया है और ये कितनी क्रिस्पी है, ये आपको क्लियरली दिखाई दे ही रहा है। आप घर पर ट्राई करके देखिए दोस्तों, जो कॉर्नफ्लोर वाली जो टिक्की होती है वो थोड़ी देर बाद सॉफ्ट हो जाती है, लेकिन ये काफ़ी देर तक क्रिस्पी रहती है और खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए हमने इसे फ्राई कर लिया है, दोनों साइड से हमने इसे बिल्कुल क्रिस्पी होने तक फ्राई किया है। आप इसे ऐसे भी खाएंगे ना केचप के साथ बहुत टेस्टी लगती है। चलिए आपको दिखाते हैं कि ये कितनी ज़्यादा क्रिस्पी बनी है।
तो है ना दोस्तों, बहुत ही क्रिस्पी। दो बार हमने इसे फ्राई किया है, एकदम करारी बनी है और जो अंदर की स्टफिंग है ना, इससे इसका जो टेस्ट है वो ज़बरदस्त हो जाएगा। अब इसकी हम प्लेटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले ली है टिक्कियाँ और इसके ऊपर आपको ठंडी और मीठी दही डालना है। दही आपको गाढ़ी रखना है। साथ ही डालेंगे हरी चटनी, इमली की चटनी, थोड़ा सा हम ज़ीरा पाउडर, चाट मसाला भी डालेंगे और इसी के साथ थोड़े अनार के दाने जो आप बाज़ार में देखते हैं। आज की चाट में हमने प्याज लहसुन का इस्तेमाल नहीं किया है, इसे जैन लोग भी ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपको इसका ragda patties बनाना है तो भी आप बना सकते हैं। यहाँ पर आपको चने आलू का रगड़ा डाल देना है, फिर क्रश की हुई टिक्की डालना है। इसके ऊपर आपकी मनचाही चटनियाँ, दही ये सब डालिए और इसे इंजॉय कीजिए। बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है और उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी, क्योंकि अक्सर घर में रोटी जब बच जाती है तो समझ नहीं आता है कि क्या बनाएं। तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें।